आज मैं आपके संग बहुत ही टेस्टी aamki launji या खट्टी मीठी चटनी की recipe शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही झटपट बन जाती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए बनाते हैं aamki launji. उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ तीन आम, जिसे कैरी भी बोलते हैं। इस टाइम पे आम जो आ रहे हैं उनकी गुठलियाँ काफ़ी सॉफ्ट रहती हैं। तो बस इन आमों को छील लेंगे। तो आपको लौंजी बनाने के लिए कच्चे आम ही लेने हैं। और बस इसी तरीके से दूसरे आम को भी मैं छील लूँगी या पील कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने आम छील लिए हैं, अब इन्हें कट करेंगे। तो अभी जो इनके अंदर का सीड यानी गुठलियाँ होती हैं ये काफ़ी सॉफ्ट हैं, तो इन्हें हटा देंगे, रिमूव कर देंगे। और ऊपर का जो टॉप पार्ट है ना उसे भी हटा देंगे। और बस इसे थोड़े मोटे मोटे पीसेस में कट करेंगे। बहुत ज़्यादा पतले पीसेस में आप इन्हें ना कट करें, नहीं तो जब आप इनकी चटनी बनाएंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा मसी हो जाएंगे। तो ये देखिए मैंने ये गुठलियाँ हटा करके और इस तरीके से कट कर लिया। बस इसी तरीके से बाकी आम को भी कट कर लेंगे। तो सेम प्रोसेस से मैंने बाकी के आमों को भी कट कर लिया है और इसे अब साइड में रखते हैं। अब एक मैं कढ़ाई चढ़ा रही हूँ और फ्लेम ऑन कर रही हूँ। इसमें डाल रही हूँ टू टेबल स्पून जितना ऑयल। ऑयल को थोड़ा गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो गया है तो इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून जीरा, वन टीस्पून मैं ऐड कर रही हूँ सौंफ और एक छोटा चम्मच यानी वन टीस्पून ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कलौंजी। थोड़ा सा सौते करेंगे इन्हें, फ्लेम लो रखेंगे, लो फ्लेम में थोड़ा सा सौते कर लेंगे। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ आम जो मैंने कट करके रखे थे। और आम को अच्छी तरीके से दो से तीन मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम में लगातार स्टर करते हुए आपको भून लेना है। आम को जितने अच्छे से आप भूनेंगे ना, ये जो लौंजी या चटनी होती है ना उतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आम को अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे आम बहुत अच्छे से भुन गए हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन फोर टी एस पी हल्दी पाउडर। बहुत ज़्यादा हल्दी पाउडर नहीं डालना है। वन टीस्पून डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। इसी के साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून काला नमक, हाफ टी स्पून सेधा नमक एंड बिल्कुल वन फोर टी स्पून जितना मैं डाल रही हूँ सादा नमक। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, थोड़ा सा भून लेंगे।
और फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है आपको ताकि मसाले जले नहीं। और इसमें अब मैं 200 से 300 ml जितना पानी ऐड कर रही हूँ। पानी आपको इतना ऐड करना है कि ताकि सारे जो आम है ना अच्छे से पानी में डूब जाएं और थोड़ा ज़्यादा ही पानी इसमें अच्छा लगता है क्योंकि ये बाद में गाढ़ा होता है। अब मैं इसमें थ्री फोर्थ जितना गुड़ ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे जो गुड़ है ना, इसे आपको अपने स्वाद अनुसार ऐड करना है क्योंकि आम जितने खट्टे होंगे ना गुड़ उतना ही ज़्यादा लगेगा। और जो मैंने सॉल्ट ऐड किया है वो भी आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही इसमें ऐड करना है। अच्छी तरीके से गुड़ को मिक्स करेंगे और बस इसे ओपन करके ही पकाएंगे जब तक जब तक कि आम थोड़े से गल ना जाए। फ्लेम को लो कर देंगे और इसे पकने देंगे। अब एक पैन में डाल रही हूँ मैं टू टेबल स्पून सौंफ, वन टेबल स्पून जीरा, वन टेबल स्पून खड़ा धनिया, हाफ टेबल स्पून मैं ले रही हूँ मेथी दाना, इससे ज़्यादा आपको नहीं लेना है। और अब मैं फ्लेम को ऑन कर रही हूँ और लगातार इसे स्टर करते हुए मैं लो मीडियम फ्लेम में तब तक भूनूंगी जब तक एक अच्छी सी खुशबू ना आए। और जब इस तरीके से हल्का सा कलर चेंज हो जाए ना, तब इसे अब मैं एक ग्राइंडिंग जार में डाल रही हूँ और इसे अब मैं ग्राइंड कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने इसे हल्का दरदरा सा ग्राइंड किया है, आपको बिल्कुल पाउडर इसे नहीं करना है, इसे आपको दरदरा ही ग्राइंड करना है। इसे साइड में रखते हैं। अब यहाँ पे ये जो आम है ना, ये देखिए ये भी पक रहे हैं। तो अभी आम अच्छे से गले नहीं हैं, तो अभी इन्हें और पकाएंगे। तो फ्लेम अभी मैंने मीडियम कर लिया और मीडियम फ्लेम में इन्हें ओपन करके ही पकने देंगे। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं, एक बार और चेक कर लेते हैं कि आम अच्छे से पके हैं कि नहीं। तो इन्हें मैंने कवर करके नहीं पकाया है क्योंकि ये काफ़ी सॉफ्ट आम है। तो ये देखिए आम बहुत अच्छे से कुक हो गए, पक गए हैं। तो अब इसमें वही मसाला डालना है जो हमने भून करके ग्राइंड किया था। तो मैंने पूरा नहीं डाला है, वन टेबल स्पून जितना डाला है और बाकी का मसाला मैं रख दूंगी और जब भी मैं लौंजी बनाऊंगी तो मैं इसे यूज़ कर लूँगी। अब इसे दो से तीन मिनट तक ओपन करके ही और पका लेंगे। लिड बिल्कुल भी नहीं लगाइएगा, नहीं तो आम पूरे घुल जाएंगे। तो यहाँ पे अभी जो मैंने मसाला ऐड किया है ना, उसे भी थोड़ा दो से तीन मिनट तक पका लेंगे ताकि मसाला बहुत अच्छे से घुल मिल जाए और जो इसका पानी है ना वो हल्का सा थिक हो जाए। तो इसे थोड़ा और पकाएंगे। और ये जो आम की खट्टी मीठी लौंजी बनती है ना, मेरी तो बहुत फेवरेट है। अगर आपकी भी है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो बस ये देखिए इसका जो पानी है, इसकी जो ग्रेवी है, ये कितनी थिक हो गई है और इसका कलर भी कितना अच्छा आया है। तो बस थोड़ा सा और पकाएंगे इसे और बिल्कुल भी कवर करके आपको नहीं पकाना है। अब मैं फ्लेम को ऑफ कर रही हूँ और बस अब मैं इसे ठंडा कर लूँगी। तो इसे ठंडा होने देते हैं।
तो यहाँ पे ये जो aam ki launji या चटनी है ये अच्छे से ठंडी हो गई है और ये काफ़ी थिक भी हो गई है। ये देखिए इसकी जो ग्रेवी है काफ़ी थिक हो गई है। तो आप भी बिल्कुल इसी तरीके से aam ki khatti meethi chatni या लौंजी बना करके ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी recipes अच्छी लगती हैं तो अमेजिंग किचन recipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी recipes कैसी लगती हैं। Thank you for watching video.